दोस्तों इस वक्त नेट्फिक्स पर स्ट्रीम हुई हीरा मंदी को देखने वाले यही कह रही है कि क्या लाज जवाब नेट्फिक्स पर एक सीरीज आई है और ऐसे में आपको बता दे कि हीरा मंदी जैसी सीरीज से पहले जो की 200 करोड में बनाई गई है उसे कम बजट में से भी जादा कमाई कर चुकी है और सभी की फेवरिट फिल्मों में शामिल भी है आखिरकार उस फिल्मों का नाम क्या है जो कम बजट में बनाई गई और सभी की चहिती फिल्म बन गई चलिए आपको इस वीडियो के जरीए आपको बताते हैं दोस्तों हीरा मंदी से कम बज संद भी किया और लोगों का मिला जुला रिस्पॉंस भी देखने को मिला हीरा मंटी से कम बजट में भंसाली की कई फिल्म में बनकर तयार हुई है उसमें से बाजीरा मस्तानी पहली फिल्म शामिल हो सकती है क्योंकि इसका बजट 145 करोड़ है वही फिल्म ने 350 करोड़ से ज़्यादा कमाई किये थे तो वहीं दूसर नंबर पे हम देवदास का नाम एड़ ओन करेंगे क्योंकि देवदास में शारुखान, मादुरिदिक्षित और इश्वहराई की जोड़ी हर किसी को याद होगी खैर ये फिल्म 50 करोड़ में बनकर तयार हुई थी जो उस वक्त की महेंगे फिल्मों में से एक थी और इसे दर्शकों ने काफी पसंद भी किया था खुब सारा प्यार भी दिया था तीसरी फिल्म Mary Com इस फिल्म में प्रियांका चोप्रा ने Mary Com का किर्दार निभाया था जबकि भनसाली ने इस फिल्म को प्रेडूस किया था रिपोर्ट चे मुताबेक ये 38 करोड में बनाई गई थी वही बजट से काफी अच्छा कारोबार इस फिल्म ने किया था और नेक्स्ट गोलियों की रास लीला राम लीला जी हाँ दिपिका पादुकॉन और रंबीर सिंग स्टारर इस फिल्म को 88 करोड में बनाया गया बॉक्स ओफिस पर फिल्म ने 200 करोड के उपर की कमाई की है और नेक्स्ट आती है फिल्म हम दिल दे चुके सानाम सलमान और इश्वाराई की इस फिल्म को भुलाया भी नहीं जा सकता है 16 करोड के बजट में इस फिल्म को तयार किया गया था और 51 करोड रुपई का उस वक्त इसने कलेक्शन किया था और आज इसे हर कोई टेलिविजिन में देखना पसंद भी करता है नेक्स आती है गंगुबाई काथियावाडी आल्याबट की फिल्म को 100 करोड उतमें तयार किया गया था भाई पिक्चर ने बॉक्स ओफिस पर बहुत जादा कमाई की थी दरसल हीना मंडी के बजट में दो गंगुबाई काथियावाडी बन सकती है तो तो दो शे फिल्मों में से आपकी फेवरिट फिल्म कौन सी है जिसे आपने कई बार देखा है और कितनी बार देखा है जरूर कमेंट सेक्षिन में मेंचिन कीजेगा फिलालस वीडियो में इतना ही मुझे दीजेगा इज्वासत बाबाई एंड टेक कियर